चलिए, तो आज हम लोग सातवाहन वंश देखने वाले हैं। इसके पहले हम लोगों ने मौर्य साम्राज्य तक देख लिया था, मतलब मौर्य वंश देखा था। मौर्य वंश के जितने भी जो साक्ष्य वगैरह है सब हम लोगों ने छत्तीसगढ़ में देख लिया था, कहाँ कहाँ मिला था वो सब चीज़ को। और इस यहाँ पर हम लोग सातवाहन वंश को देखेंगे। देखिए, तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि ये जो सातवाहन वंश है इसको हम लोग बहत्तर ईस्वी से लेकर के दो सौ ईस्वी तक का जो समय है इसमें हम लोग देख रहे हैं। देखिए, एक चीज़ आपको मैं पहले से मतलब पहले भी समझा चुका हूँ और यहाँ पर भी दोबारा फिर से बता देता हूँ। जैसे कि देखो, अभी हम लोगों ने जो मौर्य वंश पढ़ रहे थे तो वहाँ पर मौर्य वंश से पहले भी जो हम लोग देख रहे थे, जैसे कि पाषाण काल वगैरह हम लोग देख रहे थे, तो प्रारंभ से लेकर इस प्रकार से हम लोग ये बीसी में हम लोग इस प्रकार से देख रहे थे, मतलब कि ईसा पूर्व के बारे में हम लोग बात कर रहे कर रहे थे। ऐसे जैसे मौर्य वंश के बारे में बात किया हम लोगों ने तो तीन सौ तीन सौ तेईस ईसा पूर्व इस प्रकार से मैंने बताया था, है ना, तीन सौ तेईस बीसी मैंने बताया था, ये फिर ईसा पूर्व इस प्रकार से। उसके आ, मतलब उसके बाद यहाँ पर धीरे देखो, यहाँ पर मान चलो यहाँ पर अगर पाँच सौ ईसा पूर्व है, पाँच सौ ईसा पूर्व है तो उससे कम होते जाएंगे चार सौ इस प्रकार से, और कम होते होते जाएंगे चार सौ, तीन सौ इस प्रकार से कम होते जाएंगे, ये दो सौ, एक सौ करते करते यहाँ पर जीरो तक पहुँचेंगे। एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर अब जब बढ़ना शुरू करेंगे एक दो तीन चार पाँच इस प्रकार से, अब मानकर चल हम लोगों ने अब यहाँ पर पहुँच गए बहत्तर ईस्वी, बहत्तर ईस्वी, ठीक है। ये इधर अब ईस्वी कहलाएगा, इधर क्या कहलाएगा, ईस्वी कहलाएगा। इसको हम या तो ईस्वी बोलते हैं, है ना, या तो यही एडी भी लिखाता है या फिर यही सी भी लिखाता है, इस प्रकार से अलग अलग नाम से इसको जानते हैं। अब यहाँ पर देखो, ये बहत्तर ईस्वी से लेकर के दो सौ ईस्वी तक का जो समय है, ऐसे इसी समय हम लोग क्या देखेंगे, यहाँ पर सातवाहन वंश देखेंगे। तो ये ईसा पूर्व और ईस्वी का अर्थ आपको क्लियर यहाँ पर समझ में आना चाहिए कि क्या होता है। ईसा मसीह के जन्म से पहले का जो समय है उसको हम लोग ईसा पूर्व बोलते हैं, ठीक है। ये जीरो जो है ना, इसको माना जाता है कि ईसा मसीह के जन्म इसी समय हुआ था, ऐसा कुछ माना जाता है। तो इसके पहले का जो समय है इस, इस मतलब इन सबको हम लोग ईसा पूर्व बोलते हैं। इसके बाद का इधर जो समय है इसको हम लोग ईस्वी बोलते हैं। चलिए देखिए, अब यहाँ पर इसको समझते हैं। ये जो सातवाहन वंश है इसको हम लोग बहत्तर से लेकर के दो सौ ईस्वी तक का जो समय है वहाँ पर ये देखते हैं। अब ये जो सातवाहन वंश है वो कहाँ पर शासन कर रहे थे, तो जैसे कि ये हमारा छत्तीसगढ़, यहाँ पर छत्तीसगढ़ का मैप बना हुआ है, तो इसका जो शासन क्षेत्र था कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में, ठीक है, ये वाले क्षेत्र में छत्तीसगढ़ से पश्चिम दिशा में अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर महाराष्ट्र वाला क्षेत्र है, मतलब इधर महाराष्ट्र है, इधर महाराष्ट्र का मतलब यहाँ पर नागपुर है। तो उसी नागपुर वाले क्षेत्र में महाराष्ट्र वाले जो क्षेत्र है इस वाले क्षेत्र में इस प्रकार से ये जो सातवाहन वंश है वो शासन कर रहे थे, ठीक है। तो आपको ये दिमाग में रखना है कि सातवाहन वंश का मतलब सातवाहन वंश के बारे में तो हम लोग पढ़ तो रहे हैं, छत्तीसगढ़ में इस प्रकार से उसका जो भी साक्ष्य वगैरह है वो तो हम लोग देखेंगे ही, लेकिन यहाँ पर उनका जो साम्राज्य जो क्षेत्र था इस प्रकार से जहाँ पर वो शासन कर रहे थे उसको ध्यान में रखेंगे। तो हमारा छत्तीसगढ़ भी सातवाहन वंश के अंतर्गत आता था।
तो अब यहाँ पर सातवाहन वंश का अगर राजधानी पूछा जाएगा तो सातवाहन वंश का राजधानी क्या था? प्रतिष्ठान, जो कि महाराष्ट्र में है, ठीक है। मतलब आ, मतलब महाराष्ट्र को ही इस प्रकार से प्रतिष्ठान का नाम दिया गया है। महाराष्ट्र में कोई क्षेत्र इस प्रकार से, ये वाले क्षेत्र में कहीं पर है ना, नागपुर के आसपास वाला क्षेत्र है, उसको प्रतिष्ठान इस प्रकार से नाम दिया गया है। तो प्रतिष्ठान क्या था? सातवाहन वंश का राजधानी था, ठीक है, महाराष्ट्र में है प्रतिष्ठान। अब देखिए इस मतलब कि सातवाहन वंश के जो शासक हैं, जो प्रमुख शासक हैं, इसमें फ़िलहाल वैसे बहुत सारे शासकों का नाम बहुत पर्टिकुलर आप सीक्वेंस में अगर बोलेंगे तो वैसा नहीं मिलेगा। इसमें मुख्य रूप से दो तीन ही शासक हैं जिसका नाम यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। जैसे कि आगे हम लोग जब गुप्त वंश पढ़ेंगे, उसके बाद पांडु वंश वगैरह जब पढ़ेंगे, तो इन सब में जितने भी जो शासक हैं उनका नाम हमको देखने को मिलता है, सबका नाम हम हमको सीक्वेंस इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। लेकिन इस सातवाहन वंश में जो शासक है उनका सभी का नाम नहीं मिलता है, कुछ कुछ जो शासक है उन्हीं का नाम हमको यहाँ पर नाम यहाँ पर देखना है। मतलब कि हमारे छत्तीसगढ़ के इतिहास के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो ठीक है, मतलब कुछ कुछ जो शासक हैं जिसका हमको साक्ष्य वगैरह प्राप्त हुए हैं उसी को हम लोग यहाँ पर समझते हैं। देखिए तो एक तो याद रखेंगे अपिलक, ठीक है, राजा अपिलक के जो सिक्के वगैरह हैं वो हम लोग आगे देखने वाले हैं, तो ये अपिलक याद रखेंगे। उसके बाद वेदश्री है, ठीक है, मतलब सॉरी वरदत्तश्री है, ये वरदत्तश्री और इसके बाद वेदश्री। तो तीन शासक हैं जिसको हम लोग छत्तीसगढ़ के इतिहास में सातवाहन वंश में जिसके बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है, ऐसा कुछ है। अब देखिए इसके बाद जो सातवाहन काल का जो भी साक्ष्य वगैरह हमारे छत्तीसगढ़ से जहाँ जहाँ से मिलते हैं उन्हीं साक्ष्य को हमको विशेष करके पढ़ना होता है और वहीं से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन बनने की संभावना होती है। जैसे देखिए यहाँ पर तो सातवाहन कालीन जो साक्ष्य है उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए किरारी का काष्ठ स्तंभ हो जाता है। किरारी का काष्ठ स्तंभ ये लकड़ी का स्तंभ है जो कि सक्ती जिला में, मतलब सक्ती जिला में तालाब के खुदाई के समय प्राप्त हुआ है, ठीक है। देखिए यहाँ पर पूरा लिखा क्या है पढ़ लीजिए। सक्ती जिला के किरारी ग्राम में तालाब से लकड़ी का एक स्तंभ प्राप्त हुआ है। वर्तमान में इसे महंत महंत घासीदास संग्रहालय रायपुर में रखा गया है। इसमें सातवाहन कालीन अधिकारियों का नाम है, ठीक है, सातवाहन कालीन अधिकारियों या फिर जो पदाधिकारी हैं उनका नाम इसमें उल्लेख किया गया है। तो जो किरारी जो गांव है ये सक्ती में है, है ना, ये सक्ती जिला में है। पहले जांजगीर चांपा में आता था, अब ये सक्ती में चला गया चला गया है। तो सक्ती जिला के किरारी गाँव से एक लकड़ी का स्तंभ प्राप्त हुआ है तालाब से, ठीक है। तालाब में खुदाई के समय वहाँ पर एक लकड़ी का स्तंभ प्राप्त हुआ है, एक खंभा इस प्रकार से प्राप्त हुआ। आगे यहाँ पर इसका आपको मैं चित्र भी दिखाऊंगा, ये कुछ इस प्रकार का, ठीक है, ये इस प्रकार से लकड़ी का एक खंभा है, इस प्रकार से स्तंभ है, इसी को काष्ठ स्तंभ बोला जा रहा है, ठीक है। मतलब लकड़ी का स्तंभ, काष्ठ मतलब लकड़ी होता है, तो लकड़ी का ये जो स्तंभ है इसको किरारी गांव में, मतलब किरारी गांव से प्राप्त हुआ है, ठीक है, किरारी गांव से ये प्राप्त हुआ है सक्ती जिला में। अब इसको अभी मतलब वर्तमान में अगर हम कहें तो ये रायपुर का जो घासीदास संग्रहालय है, महंत घासीदास संग्रहालय, ठीक है, देखो ध्यान में रखेंगे, महंत घासीदास संग्रहालय। देखो ये जो महंत घासीदास संग्रहालय है, इसको बाबा मतलब गुरु घासीदास आपको नहीं समझ लेना है, ठीक है। ये महंत घासीदास ये आपका राजनांदगांव साइड का, राजनांदगांव या फिर खैरागढ़ छुईखदान मतलब खैरागढ़ वाले क्षेत्र में एक राजा का नाम है, शासक का नाम है, है ना। इसको हम आगे देखेंगे कि कहाँ के शासक थे, या तो राजनांदगांव के थे या फिर खैरागढ़ साइड के एक शासक थे महंत घासीदास। तो उन्हीं के नाम पर यह रायपुर में संग्रहालय बनाया गया है, महंत घासीदास। आपको ये नहीं समझ लेना है कि ये गुरु घासीदास है, ये नहीं, ये गुरु घासीदास नहीं है ना, गुरु घासीदास के नाम पर नहीं है संग्रहालय का नाम, महंत घासीदास के नाम पर है। ये महंत घासीदास है, गुरु घासीदास नहीं, ध्यान में रखेंगे। जबकि हम लोग कोरिया जिला में जब हम लोग नेशनल पार्क पढ़ते हैं तो गुरु घासीदास नेशनल पार्क वहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है, वो गुरु घासीदास नेशनल पार्क है, जबकि ये महंत घासीदास है, ठीक है। दोनों में अंतर आपको पता होना चाहिए। बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं, उनको लगता है कि ये जो घासीदास सुनते हैं जैसे ही नाम महंत घासीदास सुने या फिर घासीदास सुने, उनको लगता है गुरु घासीदास है, लेकिन नहीं, ये महंत घासीदास है, ठीक है। जब हम लोग रियासत वगैरह के बारे में बात करेंगे राजनांदगांव साइड का, तो वहाँ पर मैं बता दूंगा। तो महंत घासीदास जो संग्रहालय है वो रायपुर में है, तो वहीं पर ये जो स्तंभ है, लकड़ी का जो स्तंभ है, उसको रखा गया है। अभी भी आप लोग जाओगे तो इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा, जैसा यहाँ पर दिख रहा है ना वैसा ही वहाँ पर रखा गया है। इस प्रकार से कांच में से बंद है, और इसमें देखोगे तो इस प्रकार से वहाँ पर जितने भी जो पदाधिकारी है, मतलब कि सातवाहन काल के जितने भी जो पदाधिकारी जो अधिकारी लोग थे, उनका नाम यहाँ पर इस लकड़ी में लिखा गया है, ठीक है। मतलब ये जो स्तंभ है, इस स्तंभ में उनका नाम उकेरा गया है। चलिए, तो देखो अब ये तो हमको समझ में आ गया कि जो किरारी का जो काष्ठ स्तंभ है, इससे मतलब ये जो लकड़ी का जो स्तंभ है, किरारी का जो काष्ठ स्तंभ है, इसमें जितना भी जो अधिकारियों के नाम है, मतलब कि सातवाहन काल के जितने भी जो अधिकारी हैं उनका नाम है। अच्छा, ध्यान में रखेंगे इसमें शासकों का नाम नहीं है ना, जैसे कि ये जो शासक हम लोग देखें ना इधर, इन शासकों का नाम उल्लेख नहीं किया गया है। ये जो लकड़ी का स्तंभ है इसमें इन शासकों का नाम का उल्लेख नहीं है, बल्कि क्या चीज़ है यहाँ पर, जो अधिकारी हैं, जो पदाधिकारी हैं, उनका नाम इसमें उल्लेख किया गया है। सातवाहन कालीन में जो पदाधिकारी है, जैसे कि मानकर चलिए देखो अधिकारी, जैसे कौन कौन सा अधिकारी, जैसे कि कुलपुत्रक, ठीक है, कुलपुत्रक उसमें उल्लेख किया गया है। कुलपुत्रक का अर्थ होता है अभियंता या फिर इंजीनियर, मतलब कि उस समय सातवाहन जो काल था उस समय अभियंता या फिर जो इंजीनियर होते थे उनको क्या बोला जाता था, कुलपुत्रक बोला जाता था। इसके अलावा महानासिक, जो भोजनालय का प्रबंधन करने वाले जो अधिकारी होते थे उसको महानासिक बोला जाता था, ठीक है, महानासिक बोला जाता था। इसी प्रकार से पादमूलक, जो मंदिरों के रक्षा करने वाले जो लोग होते थे, मंदिरों के रक्षक जो होते थे, उनको पादमूलक नाम से आ, मतलब बोला जाता था, ठीक है, पादमूलक उनको कहा जाता था। गृहपति, जो राजमहल का प्रबंधन करता था, राजमहल का प्रबंधक जो होता था उसको क्या कर, क्या बोलते थे, गृहपति बोलते थे।
है ना, घर का जैसे प्रबंधन वगैरह करते हैं ना, उसी प्रकार से राजमहल का प्रबंधन जो करने वाले लोग होते थे उनको गृहपति कहा जाता था। अश्वारोह, जो घोड़ों का मतलब घोड़ों गृह का, घोड़े का जो घर होता है, मतलब उसको क्या बोलेंगे, चलो जो भी है, तो घोड़े का जो गृह का अधिकारी होता था उसको अश्वारोह कहा जाता था। इसके अलावा हस्तिपक, हस्तिपक जो हाथी पकड़ने वाले जो अधिकारी होते थे उनको हस्तिपक कहा जाता था। रथिक, जो सारथी होता था, जो रथ चलाने वाले जो सारथी होते थे उनको क्या बोलते थे, रथिक बोलते थे। प्रतिहार, जो द्वारपाल होते थे उनको द्वार मतलब कि प्रतिहार कहा जाता था, ठीक है। द्वारपाल, महल के सामने जो द्वारपाल खड़े होते हैं ना, उसी मतलब उनको क्या बोलते थे, पर प्रतिहार बोलते थे। तो इस प्रकार से कुछ कुछ नाम है, मैंने सभी नाम को यहाँ नहीं लिखा हुआ है, जो एग्जाम में पूछे जाने की जिनकी संभावना ज़्यादा है उसको मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर कुलपुत्र को अच्छे से ध्यान से देख लीजिएगा, इसको एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। इसमें ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इसको पूछा गया है। अभी ए सी एस का जो एग्जाम हुआ था दो हज़ार इक्कीस या बाईस में हुआ था, cgpsc ने लिया था एग्जाम, तो वहाँ पर कुलपुत्रक को पूछा गया था, ठीक है। कुलपुत्रक का मतलब क्या होता है, अभियंता होता है, ठीक। चलिए, अब इंजीनियरिंग सर्विस का जो एग्जाम था, स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस का जो एग्जाम होता है, उसमें cgpsc ने पूछ लिया अभियंता। अब पूछना जायज़ भी है क्योंकि इस प्रकार से अगर प्रश्न बन रहे हैं अभियंता, इंजीनियरिंग का जब एग्जाम हो रहा है उसमें कुलपुत्र अभियंता इसको पूछ रहा है, मतलब कि ये क्वेश्चन सही था। अब हो सकता है आपका cgpsc में कुछ एग्जाम, cgpsc द्वारा अगर कुछ मतलब जो एग्जाम हो रहा है या फिर व्यापम द्वारा एग्जाम जो हो रहा है उसमें इससे रिलेटेड कुछ ऐसा पद होगा जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, उसको पूछ देगा, है ना। फिलहाल तो ऐसा मुझे कोई पद यहाँ पर नहीं दिख रहा है, ठीक है, लेकिन फिर भी याद रखना है आपको, एक एक बार हल्का हल्का इसको देख लेना है, एग्जाम में क्या पता कौन से क्वेश्चन पूछा जाए। अब देखें, एक तो हम लोगों ने क्या देख लिया, जो सातवाहन कालीन जो किरारी का काष्ठ स्तंभ है वो देख लिया। इसी किरारी के काष्ठ स्तंभ में, है ना, किरारी के काष्ठ स्तंभ में जितने भी जो ये जितने भी अधिकारी है, पदाधिकारी है, उनका नाम उल्लेख किया गया है, वो हम लोगों ने समझ लिया। अब यहाँ पर गुंजी का शिलालेख देखिए, गुंजी, ठीक है, ये भी है सक्ती जिला में। तो गुंजी जो है ये एक गाँव है, गुंजी मतलब कि गुंजी एक जगह है ना, गुंजी एक गाँव है सक्ती जिला में। इसी का दमाऊ दहरा के नाम से भी जानते हैं, इसको ध्यान में रखेंगे। इसी को क्या बोलते हैं, दमाऊ दहरा बोलते हैं। जब मैं आप लोगों को वाटरफॉल पढ़ाऊंगा तो वहाँ पर मैं पढ़ाऊंगा इसको, ठीक है। दमाऊ दहरा इसको बोलते हैं, दमाऊ दमाऊ दहरा भी बोलते हैं, दमाऊ धारा भी बोलते हैं, ठीक है, दमाऊ दहरा ऐसे। तो ये जो दमाऊ दहरा है या फिर ये जो गुंजी है, यहाँ पर एक शिलालेख प्राप्त हुआ है, ठीक है, शिलालेख, एक शिलालेख प्राप्त हुआ। मैंने पहले ही आपको समझा चुका है शिलालेख क्या होता है। पत्थरों में इस प्रकार से अगर लेख लिखा रहता है उसको क्या बोलते हैं, शिलालेख बोलते हैं। तो गुंजी का शिलालेख, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, गुंजी का शिलालेख। इसमें एक शासक हैं वरदत्त श्री। अभी मैंने जो शासक बताया आपको, तीन शासक बताया है, उसमें जो वरदत्त श्री हैं उनका उल्लेख किया गया है, ठीक है। वरदत्त श्री के गौदान का उल्लेख है। वरदत्त श्री क्या करते थे, अपनी उम्र बढ़ाने के लिए गायों को दान में देते थे, मतलब कि ब्राह्मणों को गाय दान करते थे, गौ की दान करते थे, गौ दान करते थे।
तो ये जो वरदत्त श्री हैं अपनी आयु को बढ़ाने के लिए, अपनी उम्र को बढ़ाने के लिए ये गौ दान किया करते थे, उसी का उल्लेख उस गुंजी का जो शिलालेख है उसमें किया गया है। तो इन्होंने अपनी आयु बढ़ाने के लिए ब्राह्मणों को दो बार हजार गायें दान में दी थी। ठीक इस प्रकार से हैं। तो वरदत्त श्री के बारे में याद रखना है, ये अपनी उम्र बढ़ाने के लिए गाय दान मतलब गौ दान करते थे। गुंजी के शिलालेख में इस चीज़ का उल्लेख किया गया है। ठीक है, अब देखिए इसके बाद यहाँ पर सिक्के कौन कौन से प्राप्त हुए हैं। तो सातवाहन कालीन जो सिक्के हैं वो कहाँ कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो इसमें आपको दो ही जिला याद रखना है, एक तो सक्ती जिला है ना, एक तो सक्ती जिला में और दूसरा बिलासपुर जिला। छत्तीसगढ़ के दो ही जगह ऐसे हैं जो कि यहाँ पर हमको सिक्के वगैरह सातवाहन कालीन प्राप्त हो रहे हैं। देखिए यहाँ पर छत्तीसगढ़ के मैप में अगर आप समझना चाहेंगे तो ये जो सातवाहन काल के जितने भी साक्ष्य है वो एक तो सक्ती जिला से प्राप्त हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर सक्ती है, ठीक है, ये कुछ इस वाले क्षेत्र में सक्ती है, इधर जांजगीर चांपा है और यहाँ पर फिर बिलासपुर है ऐसे, ठीक, ऐसा कुछ है। तो यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो अब तो जांजगीर चांपा नहीं लेंगे, ठीक है, अब क्या ले रहे हैं, अब यहाँ पर सक्ती ले रहे हैं, मतलब कि पहले जांजगीर चांपा में आता था, सक्ती अब अलग अलग हो चुका है। तो एक तो सक्ती जिला और दूसरा यहाँ पर ये बिलासपुर जिला। तो सक्ती और बिलासपुर दो ही जगह है जहाँ पर हमको सातवाहन कालीन जो भी चीज़ है वो हमको प्राप्त हो रहा है। अभी सिक्का हम लोग देखेंगे तो वहाँ पर सिक्के थोड़े से और अन्य जिले और भी हैं, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। लेकिन देखो यहाँ पर ये जो चकर मतलब ये जो सक्ती और बिलासपुर है इसको सिक्के के लिए याद रखना है। और बाकी यहाँ पर हम लोगों ने क्या देखा, ये लकड़ी का स्तंभ देखा और गुंजी का शिलालेख देखा, मतलब कि किरारी का काष्ठ स्तंभ और गुंजी का शिलालेख। वो भी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर सिर्फ आपको सक्ती को याद रखना है, ठीक है। तो सक्ती से क्या क्या प्राप्त हुआ है, सक्ती जिला में एक तो गुंजी, गुंजी का जो शिलालेख है वो हम लोगों ने देखा, किरारी का काष्ठ स्तंभ, ठीक, ये इस प्रकार से हैं। अब यहाँ पर सिक्के वगैरह भी हम लोग देखने वाले हैं। देखो यहाँ पर सिक्के दो तीन आ, मतलब कि सिक्के कहाँ कहाँ से प्राप्त हुए उसको हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। देखो तो सिक्के कहाँ कहाँ से प्राप्त हुए हैं, एक तो पहले याद रखना है बालपुर, ठीक है, ये भी सक्ती जिला में है, बालपुर नामक एक जगह है जो कि सक्ती जिला में है। तो यहाँ से जो सिक्के प्राप्त हुए हैं वो राजा अपिलक के सिक्के हैं, ठीक है। राजा अपिलक की जो मुद्रा है वो सक्ती जिला के बालपुर गाँव से प्राप्त हुआ है। इसके बाद याद रखेंगे बिलासपुर, ठीक है, बिलासपुर में मल्हार, तो बिलासपुर का जो मल्हार है वहाँ पर राजा अपिलक के भी सिक्के प्राप्त हुए हैं, पुलवामी के भी सिक्के प्राप्त हुए हैं और वेदश्री के भी सिक्के प्राप्त हुए हैं। चाहे तो वहाँ पर जो शासकों का नाम मैंने लिखा है ना वहाँ पर ये पुलवामी को भी आप लोग ऐड कर लेंगे वहाँ पर। तो यहाँ पर कौन कौन से शासक हैं, राजा अपिलक हैं, पुलवामी हैं और वेदश्री हैं, मतलब ये तीन शासक हैं जिनके बारे में जिनका सिक्का हमको बिलासपुर का जो मल्हार है वहाँ से प्राप्त होता है। अब इसके बाद बिलासपुर में चकरबेड़ा, तो बिलासपुर का जो चकरबेड़ा है वहाँ से भी सातवाहन कालीन जो सिक्के हैं वो प्राप्त हुए हैं। और ये रोम सिक्के हैं ना, रोम का सिक्का है जो कि अब रोम से व्यापार हो रहे थे तभी तो यहाँ से रोम का सिक्का प्राप्त हो रहा है ना, मतलब कि हमारे छत्तीसगढ़ में सातवाहन कालीन जिस समय था उस समय रोम से व्यापार होता रहा होगा, ठीक है, रोमकालीन सिक्का है।
ठीक है, तो रोम से व्यापार मतलब कि विदेशी व्यापार का जो भी साक्ष्य वगैरह है वो हमको सातवाहन कालीन जो सिक्के हैं वहाँ से प्राप्त हो रहे हैं। चलिए, तो इस प्रकार से हम लोगों ने बिलासपुर में दो जगह, एक तो मल्हार और दूसरा चकरबेड़ा देखा जहाँ से सिक्के प्राप्त हुए हैं। और हमारे जो शक्ति जिला है, शक्ति जिला में हम लोगों ने क्या देखा, बालपुर देखा, बालपुर जहाँ से सिक्के प्राप्त हुए हैं, है ना, बालपुर से सिक्का प्राप्त हुआ है। और यहाँ पर क्या देखा, एक तो मल्हार है और दूसरा क्या है, चकरबेड़ा है, है ना, मल्हार और चकरबेड़ा, इस प्रकार से। तो यही जगह है जो कि हमको सातवाहन कालीन में पढ़ना है। एक तो बिलासपुर है और दूसरा यहाँ पर शक्ति जिला है। शक्ति जिला में गुंजी से शिलालेख प्राप्त हुआ है, किरारी से काष्ठ स्तंभ प्राप्त हुआ है। और ये तीन जगह जो हम लोगों ने देखा अभी, कौन कौन सा, मल्हार, चकरबेड़ा और बालपुर, ये तीन जगह है जो कि सिक्के प्राप्त हुए हैं यहाँ से। ठीक है, और सिक्के किस किस शासक के प्राप्त हुए हैं यहाँ पर इसको आप देख लेंगे इस प्रकार से। किस किस शासक के प्राप्त हुए हैं याद होता है तब तो ठीक, नहीं भी होता है तो कोई दिक्कत नहीं, कम से कम इतना याद रखेंगे कि जो सातवाहन कालीन सिक्के हैं कहाँ कहाँ से प्राप्त हुए हैं। राजा अपिलक का बालपुर से, राजा जो अपिलक है, पुलवामी है, वेदश्री है, इन सबका मल्हार से, मल्हार से इस प्रकार से देखो बहुत सारे सिक्के प्राप्त हुए हैं, राजा अपिलक के भी, पुलवामी के भी, वेदश्री के भी। और चकरबेड़ा है ना, जो कि बिलासपुर का चकरबेड़ा है, वहाँ से रोमकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं। ठीक है, अब इसको कुछ ऐसे ट्रिक वगैरह बनाकर याद रख लेंगे। यहाँ पर चकर है ना, चकरबेड़ा है, चक्कर ऐसे मतलब चक्का ऐसे कुछ रिलेट कर लेंगे इसको, इस प्रकार से चक्का बना लेंगे, चक्का रिलेट कर लेंगे, पहिया जो चक्का होता है। तो पहले जो व्यापार जो होते थे वो अब इस प्रकार से पहिया बना करके कुछ यहाँ पर क्या बनाएंगे, व्यापार करने के लिए कुछ ऐसे वाहन वगैरह बनाएंगे ना, इस प्रकार से, इस प्रकार से इसमें जो भी सामान है उसको आप एक जगह से दूसरे जगह ले जाएंगे। तो चक्कर से चक्कर याद रखें, जिसमें क्या होता था व्यापार करने के लिए, मतलब व्यापार व्यापार रोम से व्यापार हो जाता था, विदेशी व्यापार होता था। तो वाहनों से ही इस प्रकार से गाड़ी मोटर से ही क्या करेंगे, सामान को ले जा करके अपन व्यापार करेंगे। तो चक्कर बेड़ा से इस प्रकार से आप लोग याद रख लेंगे कि रोम से सिक्का मतलब रोमकालीन जो सिक्के हैं, जो विदेशी विदेशी व्यापार के बारे में जो भी जानकारी मिल रही वो चकरबेड़ा से। और बाकी मल्हार में याद रखेंगे, मल्हार एक तो फेमस जगह भी है, तो वहाँ से बहुत सारे सिक्के इस प्रकार से प्राप्त हुए हैं, पुलवामी के, वेसरी के, अपिलक के। और राजा जो मतलब जो राजा अपिलक है उसका मुद्रा यहाँ पर बालपुर से भी प्राप्त हुआ है। चलिए, तो इस प्रकार से हम लोगों ने सातवाहन काल को देखा। इसमें अब एक चीज़ और पढ़ लेंगे यहाँ पर कि ये जो बिलासपुर का बूढ़ी खार है ना, बिलासपुर में बूढ़ी खार है, ये भी आपको मल्हार के आसपास में ही है। तो बिलासपुर में जो मल्हार है वहीं के उसी के पास में यहाँ पर बूढ़ी खार भी है, बूढ़ी खार नामक एक जगह है। तो बूढ़ी खार से विष्णु जी की मतलब विष्णु जी का एक लेखयुक्त चतुर्भूमि मतलब चतुर्भुजी प्रतिमा प्राप्त हुई है। मतलब कि सिंपल भाषा में आप समझें तो विष्णु भगवान विष्णु का यहाँ से एक चतुर्भुजी विष्णु की प्रतिमा प्राप्त हुई है। ठीक है, विष्णु भगवान के यहाँ से चतुर्भुजी प्रतिमा प्राप्त हुई है, बस इतना याद रखेंगे। कहाँ से प्राप्त हुई है, बूढ़ी खार बिलासपुर से।
चलो, तो इस प्रकार से ये हम लोगों ने क्या समझा, सातवाहन कालीन जो भी शासक है, जो भी साक्ष्य वगैरह है, उसको हम लोगों ने इस वीडियो में समझा। और आगे इसके बाद वाला जो क्लास है उसमें हम लोग सातवाहन के बाद वाकाटक वंश को देखने वाले हैं, ठीक है। वाकाटक वंश देखेंगे, गुप्त वंश देखेंगे और नल वंश देखेंगे। इन तीनों को मैं एक साथ वहाँ पर रिलेट करके समझाऊंगा, क्योंकि आपस में रिलेट करके समझाने से किसका युद्ध किसके साथ हुआ ये सब चीज़ों को थोड़ा सा समझने में आसानी होती है। चलिए तो मिलते हैं फिर अगले क्लास में, धन्यवाद।